जय माता दी। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर नवरात्रों में घर में छिपकली दिखाई दे तो उसका क्या संकेत होता है? नवरात्रों में माता के नौ स्वरूपों की आराधना की जाती है। नवरात्रों में पूजा करते समय अगर घर में छिपकली दिखाई दे तो यह क्या अशुभ होती है या शुभ होती है? दोस्तों, गर्मी या बरसात के मौसम में घर में छिपकली का होना आम बात है। अक्सर जब हम अपने कमरे या घर के किसी कोने में छिपकली को देखते हैं, उसे झाड़ू या डंडे से भगाने लगते हैं। क्या आप जानते हैं, ऐसा करने से आप खुद को ही हानि पहुंचाते हैं। शास्त्रों में छिपकली को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है, इसलिए ना छिपकली से डरना चाहिए और ना ही छिपकली को भगाना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार छिपकली हमें भविष्य में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं के बारे में संकेत देती है। आज हम आपको ऐसे ही संकेतों के बारे में जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों, अगर नवरात्रि की रात घर में छिपकली दिख जाए तो ये बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इससे आपको आने वाले पूरे साल में किसी भी प्रकार की धन की कमी नहीं होगी। आपके जीवन में सुख और समृद्धि सदा ही रहेंगी। माता लक्ष्मी का प्रवेश हो चुका है। छिपकली का आपस में लड़ना अशुभ माना जाता है। यदि आप माता की पूजा कर रहे हैं और तेजी से एक दूसरे से छिपकली लड़ती हुई दिखाई दे और लड़ती लड़ती अगर दीवार से नीचे गिर जाती हैं तो आपके ऊपर कोई संकट आने वाला है। तुरंत ही घर में गंगा जल छिड़कना चाहिए और गायत्री मंत्र का जाप करना चाहिए। अगर छिपकली आपस में चिपकी हुई दिखाई दे तो ये अच्छा शगुन माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि कोई आपका पुराना मित्र आपसे मिलने वाला है। अगर आपको घर में छिपकली दिख जाए तो तुरंत मंदिर या भगवान की मूर्ति के पास रखा कंकु चावल ले आएँ और इसे दूर से ही छिपकली पर छिड़क दें। यह काम करते समय अगर आपके मन में कोई कामना हो तो उसे भी मन में बोल देना चाहिए। ऐसा माना जाता है, ऐसा करने से आपकी कामना अवश्य पूरी होगी। शास्त्रों के अनुसार छिपकली पूजा करने से धन संबंधित समस्याएँ खत्म हो जाती हैं, यानी घर से नकारात्मकता खत्म हो जाती है और सकारात्मकता आती है। अगर आप नए घर में प्रवेश कर रहे हों, आपको छिपकली मरी हुई दिख जाए या मिट्टी में दिखे तो बहुत ही अशुभ माना जाता है। इसका मतलब है कि आपके ऊपर कोई बड़ा कष्ट आने वाला है या आपके शरीर पर कोई कष्ट आने वाला है। पूजा करते समय अगर सिर के ऊपर छिपकली गिर जाए तो यह शुभ नहीं माना जाता। कई प्रकार की मुसीबतें आपके सामने आ सकती हैं। अगर आपको सपने में छिपकली शिकार करते हुए कीड़े मकोड़े खाते या हमला करते दिखे तो यह अशुभ संकेत है। इसके अलावा सपने में छिपकली को मारना, छिपकली से डरना या रेंगते हुए देखना अपशगुन माना जाता है। यह सभी संकेत भविष्य में होने वाले अशुभ कार्यों तथा घटनाओं को दर्शाते हैं।
वही अगर आपको सपने में दिखे कि आपने छिपकली को पकड़ रखा है या छिपकली आपसे डरती हुई दिखाई देती है तो ये बहुत ही शुभ संकेत होता है। इसका यह मतलब होता है कि आपको भविष्य में जल्दी शुभ समाचार मिल सकता है या आपके साथ कुछ अच्छा हो सकता है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता दुर्गा की कृपा से आपके सभी मनोरथ पूरे होंगे। जय माता दी।